हेलो स्टूडेंट्स, आप लोगों ने अगर हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक मिलेगी, आप वहां से हमसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। नीट के एप्लीकेशन फॉर्म के रिगार्डिंग जितने भी आपके डाउट्स हैं हम वहां पे सबका आंसर देने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे स्टूडेंट्स में काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम इसके रिगार्डिंग है कि दो दो सेट्स हैं, उन दो सेट्स में किस सेट में कौन सी इन्फॉर्मेशन हमको एप्लीकेशन फॉर्म की भरनी पड़ेगी। अभी जो एप्लीकेशन फॉर्म में हमको इन्फॉर्मेशन भरनी है वो कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पे भरनी है। मैंने दोनों सेट के बारे में आपको प्रीवियस वीडियो में बता दिया, लेकिन मैं फिर भी बता देता हूँ। फर्स्ट सेट जो है वो आपको अभी भरना है। जो सेकंड सेट होगा एप्लीकेशन फॉर्म का वो आपको रिजल्ट के डिक्लेरेशन से पहले या फिर रिजल्ट के डिक्लेरेशन के बाद आपको साथ में उसको भरना होगा। ये एनटीए आपको वापस अपनी Website पर बता देगा। बात करें कि जो आपका सेट देखें, अगर list of column available in first set, first set में आपको क्या क्या भरना है तो आपको पर्सनल डिटेल जैसे कि आपका candidate name, father's name, mother's name, candidates birth, gender, nationality, identification type, identification number, फिर आपको यहाँ पे परमानेंट एड्रेस, फिर आपको अपना प्रेजेंट एड्रेस भी भरना है, फिर आपको पासवर्ड भी चूज़ करना है और अपना सिक्योरिटी पिन आपको बताना है। ये मैं आपको अपनी प्रीवियसली वीडियोज़ में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। इसके बाद आपको जो एडिशनल एप्लीकेशन पेज होगा उस एप्लीकेशन पेज में आपको यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स जो है वो आपकी पहले से ही फिल होके आएंगी। उसके बाद आपको यहाँ पे आपने क्लास ट्वेल्थ कहाँ से पास की, self declaration upload as per as rules अगर आप जम्मू एंड कश्मीर से हैं, कैटेगरी अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के हैं तो आपको वो भी यहाँ पे, टाइप ऑफ डिसेबिलिटीज़ अगर आपके पास हैं कोई भी, अगर आप डायबिटिक हैं, कंट्री ऑफ रेसिडेंस, ये सारी की चीज़ें आपको यहाँ पे भरनी पड़ेंगी। फिर अगर हम आपसे बात करें कि आपको यहाँ पे नीट 2020 के लिए जो बेसिक डिटेल्स हैं, जो अप्लाई फॉर नीट 2020 पहले से फिल होके आएगा, आपको एग्जामिनेशन का मीडियम क्या चूज़ करना है ये आप अपने अकॉर्डिंगली चूज़ कर सकते हैं। आपको चार एग्जाम स्टेट की सिटी की चॉइस दी यहाँ पे दी जाएगी, वो आपको यहाँ पे भरना है। फिर आपको यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि क्लास ट्वेल्थ का जो है एजुकेशनल डिटेल्स आपको यहाँ पे फिलअप करनी है। आपको पास हैं, year of passing, qualify examination, कौन से स्कूल से हैं, कौन से कॉलेज से, किस स्टेट से, किस डिस्ट्रिक्ट से, कौन सा बोर्ड था, आपका रिजल्ट का मीडियम क्या था, ये आपको मतलब क्लास ट्वेल्थ की जो डिटेल्स हैं वो आपको करेंटली अभी भरनी है। फिर आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देने हैं। अब बात करेंगे जो सेकंड फेज़ होगा या सेकंड सेट होगा उसमें आपको पर्सनल डिटेल्स में कुछ और चीज़ें भी यहाँ पे अपलोड करनी है, जैसे कि अगर आप गर्ल कैंडिडेट्स हैं, क्या आप अपने पेन के केवल इकलौते गर्ल कैंडिडेट्स हैं, आपका रेजिडेंस क्या है, माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं या फिर नहीं करते हैं, मोड ऑफ प्रिपरेशन क्या है। फिर उसके बाद आपको क्लास टेंथ की डिटेल भरनी पड़ेगी और सेकंड सेट में। फिर उसके बाद क्लास इलेवेंथ की भी डिटेल्स आपको सेकंड सेट में यहाँ पे भरनी पड़ेंगी। बात करें कि एडिशनल डिटेल्स की बात करें तो आपको प्लेस ऑफ बर्थ, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट। फिर उसके बाद आपको पेरेंट्स की डिटेल्स भरनी होंगी, पेरेंट्स की क्वालिफिकेशन, ऑक्यूपेशन, एनुअल इनकम, ये सब आपको यहाँ भरना होगा। एक चीज़ पे यहाँ पे मैं नोटिस कर रहा हूँ, इस पे स्टार मार्क कर रहा हूँ, इस चीज़ को ध्यान से देख लीजिएगा। आपको जो डॉक्यूमेंट्स इस बार अपलोड करने हैं, आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट का भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करना है। लास्ट ईयर आपको टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ा था, लेकिन कैटेगरी सर्टिफिकेट, सिटीजनशिप सर्टिफिकेट, अगर आप पीडब्ल्यूडी से हैं तो उसका सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं ये आपका एक परफॉर्मा है कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म किस टाइप से आपकी फ़ोटोज़ यहाँ पे आपको अपलोड करनी है।
आप इस चीज़ को भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। आपको मैंने ये सारी चीज़ें प्रीवियसली वीडियो में बता दी हैं, लेकिन मैं फिर भी आपको एक बार दिखा देता हूँ कि ये सारी की सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल करनी है। जो आपका सेट वन होगा, इस सेट वन में आपको ये सारी की सारी डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिलेगी। ईमेल एड्रेस पे मैं फिर से कह रहा हूँ, ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर पे ज़रूर फोकस कीजिएगा। उसके बाद आपको पासवर्ड चूज़ करना है। फिर मैंने आपको बताया था कि आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म नंबर मिलेगा। उसके बाद आपको फिर यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे फाइनली आपको आगे की चीज़ें यहाँ पे, जैसे कि आप लॉगिन करेंगे एप्लीकेशन नंबर के साथ, फिर आपको यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म में जो बाकी की डिटेल्स हैं वो एप्लीकेशन फॉर्म की बाकी की डिटेल्स आपको यहाँ पे अपनी फिलअप करनी है। जैसे कि जो आपकी बाकी की डिटेल्स हैं, आपका नेम ये सब पहले से ही फिल होके यहाँ पे आएगा। बाकी आपने क्लास ट्वेल्थ कहाँ से पास किया है, आपको ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे एग्जामिनेशन कहाँ पे आप सेंटर चाहते हैं, किस स्टेट में सेंटर चाहते हैं, आपको यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ की सारी डिटेल्स फिल करनी होंगी। क्लास टेंथ एंड क्लास इलेवेंथ की डिटेल्स आपको अभी फिल यहाँ पे नहीं करनी है। हर बार आपसे डिक्लेरेशन मांगा जाएगा कि आप इसको अभी सबमिट करना चाहते हैं, फाइनल सबमिट करना चाहते हैं या फिर डेटा को यहाँ पे आप चेंज करना चाहते हैं, तो आप एक बार अच्छे से हर चीज़ को यहाँ पे ज़रूर देखिएगा। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करनी है। डॉक्यूमेंट्स अपलोड में आप यहाँ पे देख लीजिए, अभी आपको केवल post card size photo, signature, left hand thumb impression और पासपोर्ट साइज फोटो यहाँ पे अपलोड करनी है। जैसे ही आप इनको अपलोड करेंगे फिर आपको वहाँ पे अपना फ़ीस का पेमेंट यहाँ पे कर देना है। ये आपका सेट वन में है और सेट वन का जैसे ही आप सब कुछ कर देंगे तो आपका यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट होके यहाँ पे आ जाएगा। सेट टू के बारे में अभी नहीं डिटेल्स दी गई है, लेकिन सेट टू में क्या क्या डिटेल्स फिल करनी पड़ेंगी ये आपको बाद में बता दिया है। नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपका कोड क्या होने वाला है, उस कोड को भी आप अपने ध्यान से जरूर देखिएगा। बाकी की डिटेल्स आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप पे आके या फिर व्हाट्सएप में हमको जरूर बताइएगा। Thank you.